Oval Invincibles versus Southern Brave the hundred main competition 2022 match number 14 14 match में ओवल और साउथर्न आमने सामने होगी। तो भाई लोग आज के मैच में क्या होगा, अगर हम यहाँ पे ओवल की बात करें जो इनकी शुरुआत हुई थी ना वो अच्छी नहीं हुई थी। पहला मैच आते हैं हार जाते हैं, लेकिन उसके बाद ये वापसी करते हैं, बैक टू बैक दो मैच जीतते हैं और बोलते हैं ना हम जीत के रथ पे ना सवार हो चुके हैं, अब हमें कोई उतारने मत आना। Southern Brave की बात करें, पिछले साल की चैंपियन है, जो शुरुआत भी हुई थी ना वो चैंपियन के साथ हुई थी, आए थे पहला मैच जीते थे, लेकिन उसके बाद बैक टू बैक दो मैच हार गए। तो जो चैंपियन वाला जज्बा था ना वो फुस हो गया, बोले अरे चैंपियन वाला तुम्हारा रुतबा कहाँ चला गया, ये बिल्कुल जीत की पटरी से उतर चुके हैं। तो भाई लोग आज के मैच में क्या होगा, कौन सी टीम जीतेगी आज का मैच, आप भी तो यही जानना चाहते हैं ना। अगर हम बात करें जो पिछले सीजन इनके बीच में एक मैच खेला गया था ओवल और साउथर्न के बीच में, उस मैच में साउथर्न ने ओवल को पीट दिया था, हरा दिया था। तो क्या आज के भी मैच में Southern Brave वैसी परफॉर्मेंस दोहरा पाएगा, एक बार फिर से ओवल के सामने मैदान फतेह करेगा, या फिर Oval Invincibles से बोलेगा भाई साहब इस बार ना हम अलग हैं, हम अलग तैयारी के साथ आए हैं, हम करेंगे पलटवार, लेंगे पिछली हार का बदला। चलो यही जानते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को कर दो लाइक, क्योंकि आप लाइक करते हैं यहाँ दिल पे बात लगती है, इसलिए आपका भाई आपके फायदे के लिए Telegram पे जान लगा देता है जान। जिन लोगों ने मेरा Telegram ज्वाइन किया बहुत ही फायदे में, आप सोचोगे अच्छा ऐसा क्या Telegram पे, तो मेरी मत मानो, डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक मिलेगी, ज्वाइन करो। तो चार मैचों में मेरे साथ काम करना, आपको इतना फायदा होगा, आप यही बोलोगे पहले ज्वाइन क्यों नहीं किया। कोई बात नहीं, अभी कौन सा देर होगी। अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना, सोच लो फायदे में रहना तो मेरा Telegram ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज़ का ध्यान रखें, फेक से सावधान, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना लिए गए और आपको पता है जब सही जगह आएंगे तभी सही सही फायदा भी होगा। तो सही जगह कैसे आएंगे, इधर उधर और कहीं से Telegram ज्वाइन नहीं करना, जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करना है। तो अगर हम इस मैच की बात करें, संडे चौदह अगस्त इंडिया टाइम अनुसार टेन थर्टी पी एम से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हो। यह मुकाबला खेला जाएगा कनेक्टिंग ओवल लंदन में। यहाँ के मैदान पर अभी तक the hundred के सात मैच खेले गए, जिसमें से तीन मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड हुआ और चार मैच में क्या हुआ टारगेट चेज हुआ। अगर हम यहाँ पे देखें चेज और डिफेंड की जो कहानी है कहीं ना कहीं बराबरी की। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 147, एक सौ सैंतालीस रन। टारगेट चेज की बात करें 143, एक सौ तिरालीस से नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 159, एक सौ उनसठ प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। दोस्तों यहाँ के मैदान पे जो मैच होते हैं ना वो थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि यहाँ का जो पिच है वो ग्रीन ग्रोथ है। इससे क्या होता है, जो तेज गेंदबाज होते हैं, जो उनकी बॉल होती है ना न्यू बॉल से सीम के साथ मूवमेंट मिलता है, कभी इधर कभी उधर स्विंग करता है, एक्स्ट्रा बाउंस करता है। तो शुरू के पंद्रह बीस बॉल बैटिंग करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन उसके बाद जो बॉल होता है ना बैट पे थोड़ा सा आना स्टार्ट कर देता है। तो मतलब कह सकते हैं बैलेंसिंग पिच है, शुरू में तेज गेंदबाजों को हेल्प करता है, लेकिन उसके बाद बल्लेबाजी के लिए बेहतर हो जाता है। तो अगर हम आज की मैच की बात करें ना तो पावर प्ले में अड़तीस से तैंतालीस के बीच में टारगेट देखने को मिल सकता है। अगर बात करें हंड्रेड बॉल स्कोर के एक सौ से 160 के बीच में टारगेट देखने को मिल सकता है। अगर हम यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो ओवल ने पांच मैच खेला जिसमें से चार मैच जीता, एक मैच हारा, मतलब ओवल अपने घर में बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस करता है। Southern Brave की बात करें, एक मैच खेला उसे जीता, मतलब साउथर्न को भी ये जो मैदान है काफी ज्यादा पसंद है। साउथर्न वर्सेज ओवल की बात करें तो इस मैदान पे पहली बार आमने सामने होंगी, तो देखते हैं जब पहली पहली बार आमने सामने होंगी तो क्या होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे Oval Invincibles की, जिन्होंने तीन मैच खेला, एक हारा, दो जीते, इनके चार पॉइंट्स है। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो जैसन रॉय कप्तान बोलेंगे भाई चेंज क्यों करना, इसी टीम के साथ तो मैच जीते हैं और मैं कप्तान भी बन गया तो चेंज नहीं करते, बिल्कुल सेम प्लेइंग इलेवन के साथ उतरते। लेकिन जैसन रॉय की फॉर्म की बात करें तो आउट ऑफ फॉर्म है, एक भी मैच में अभी तक बढ़िया पारी नहीं आई। रिली रोसो की बात करते हैं, रिली रोसो भी आते हैं आउट होकर चले जाते हैं, इनकी भी अभी तक बढ़िया पारी नहीं आई। लेकिन सैम करन की बात कर लो, बहुत ही बढ़िया पारी खेल रहे हैं। टॉम करन की बात कर लो तो इनका भाई भी बढ़िया कर रहा है, मतलब दोनों भाई जो है ना ओवल के लिए वन मैन आर्मी की तरह खेले। हिल्टन कार्टराइट की बात करें ये भी बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं। जॉर्डन कॉक्स की बात करें ये भी बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं। मतलब जो ओपनिंग जोड़ी है उनको छोड़ दो तो बाकी की जो बल्लेबाजी है बहुत ही ज्यादा बेहतर चल रही है। गेंदबाजी की बात करें तो हम कह सकते हैं गेंदबाजी ना बहुत अच्छी है ना बहुत खराब है, ठीक है, कभी खुशी कभी गम वाली है, क्योंकि कुछ गेंदबाज बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, कुछ बढ़िया नहीं कर पा रहे हैं। वहीं दोस्तों हम यहाँ पे Southern Brave की बात करें तो इन्होंने भी तीन मैच खेला लेकिन जीता बस एक है, हारे दो हैं। अगर हम इनकी टीम की बात करें तो इनके भी खेमे में कोई भी चेंज नहीं होगा। भाई चेंज क्यों करें, क्योंकि इससे अच्छी प्लेइंग इलेवन तो ये उतार नहीं सकते। क्विंटन डिकॉक और जेम्स विंस ओपन करते नजर आ रहे हैं, आप सोच लो दोनों कितने जबरदस्त बल्लेबाज हैं। तीसरे नंबर पर एलेक्स डबी जो कि काफी अच्छी लैम है, काफी बढ़िया परफॉर्मेंस भी कर रहे हैं, वन मैन आर्मी की तरह खेल रहे हैं। चौथे नंबर पर मार्कस स्टोनिस, मार्कस स्टोनिस आप सबको पता है कमाल के बल्लेबाज है। पांचवें नंबर पर टिम डेविड, छठवें नंबर पर रोस वाइटली, तो इनकी बल्लेबाजी लाइनअप देख लो कितनी ज्यादा जबरदस्त है। सातवें नंबर पर जेम्स फुलर, आठवें नंबर पर क्रिस जॉर्डन, मतलब आठ नंबर तक बल्लेबाजी है और सब एक से बढ़कर एक है। लेकिन परफॉर्मेंस की बात करें तो एलेक्स डबीज को छोड़कर बाकी जो बल्लेबाजों की परफॉर्मेंस है ना बिल्कुल टाइम टाइम फिस हो गई। गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी इनकी ठीक ठाक चले, क्रिस जॉर्डन बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, जैक लिंटोट भी काफी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, रेहान अहमद जब जब मौका मिलता है ठीक ठाक गेंदबाजी कर जाते हैं, माइकल होगन और जेम्स फुलर भी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, मतलब इनकी जो गेंदबाजी है ना ठीक ठाक बढ़िया चल रही है। लेकिन बल्लेबाजी जो बात है ना, नाम बड़े दर्शन बिल्कुल आए नहीं, बिल्कुल घटिया परफॉर्मेंस चल रही है इनके बल्लेबाजों से, बस नाम ही दिख रहा है, नाम के अकॉर्डिंग परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो कहीं ना कहीं जो टीम है Southern Brave की वो मजबूत नजर आ रही है, लेकिन परफॉर्मेंस जो है ना उतनी निकल नहीं पा रही है। ओवल की बात करो तो ओवल की जो टीम है वो भी मतलब एक दो बल्लेबाज तीन बल्लेबाज बढ़िया कर रहे हैं, बाकी के बल्लेबाज अच्छा नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन होम कंडीशन है, होम कंडीशन का थोड़ा सा फायदा तो ओवल को जाएगा ही जाएगा। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स मैच की परफॉर्मेंस की बात करें तो ओवल ने अपने लास्ट के सिक्स मैच में चार मैच जीता, बस दो मैच हारा। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है वन फिफ्टी वन, एक सौ इक्यावन रनों का, एक सौ इक्यावन बहुत अच्छा नहीं कह सकते, लेकिन गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो नाइन पॉइंट टू जीरो, दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा कमाल का, मतलब जो ओवल के गेंदबाज है ना वो काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं। Southern Brave की बात करें, लास्ट के सिक्स मैच में चार मैच जीता, बस दो मैच हारे। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है वन फिफ्टी नाइन, एक सौ उनसठ रन हो गए, एक सौ उनसठ हंड्रेड में बल्लेबाजी एवरेज काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें eleven point two five, eleven point two five जो गेंदबाजी एवरेज होता है ना ये थोड़ा सा महंगा होता है, मतलब जो इनका गेंदबाजी एवरेज है वो बढ़िया नहीं चल रहा था। अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो रिजल्ट में दोनों टीमें बिल्कुल बराबरी पे हैं, लेकिन बल्लेबाजी एवरेज की बात करें यहाँ जो साउथर्न की टीम है वो ओवल से बेहतर नजर आ रही है, लेकिन गेंदबाजी एवरेज की बात करते हैं यहाँ पे जो ओवल की टीम है ना वो साउथर्न से बेहतर नजर आ रही है। तो आज के मैच में क्या होगा, चलो फाइनली अब हम ना यही जानते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या सोच रहे हो, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। तो सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करें, जो मैच है ना वो फोर्टी और सिक्सटी का, फोर्टी Oval Invincibles और सिक्सटी Southern Brave. तो अगर आप चाहे तो यहाँ पे जो मजबूत टीम है Southern Brave उसके साथ जा सकते हैं, लेकिन भाई लोग मुझे ऐसा लगता है जो आज का ये मैच होगा ना Oval Invincibles अपने नाम पे कर सकता है। According to me this match will be win team Oval Invincibles. लेकिन दोस्तों आपको पता है ये क्रिकेट मैच है और कभी भी कुछ भी हो सकता है, इसलिए जो फाइनल prediction होगी मैच स्टार्ट होने के दो तीन घंटे पहले मेरे Telegram पर आ जाएगी, इसलिए मेरा Telegram आपके लिए ज्वाइन करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। जिन लोगों ने मेरा Telegram ज्वाइन किया बहुत ही फायदे में, बहुत ही फायदे में। आप सोचोगे अच्छा ऐसा क्या तेरे Telegram पे, तो मेरी बिल्कुल मत मानो, डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक मिलेगी Telegram की, ज्वाइन करो। तो चार मैचों में मेरे साथ काम करना, आपको इतना फायदा होगा, आप यही बोलोगे पहले ज्वाइन क्यों नहीं किया। कोई बात नहीं, अभी कौन सा देर हो गई, जब जागो तभी सवेरा। सोच लो अगर सभी मैचों में फायदे में रहना तो मेरा Telegram ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज़ का ध्यान रखें, फेक से सावधान, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना ली गई, इसलिए इधर उधर और कहीं से Telegram ज्वाइन नहीं करना, जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.